Hello all, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज जो है हम रीडिंग नहीं करने वाले हैं। आज की जो आज का जो हमारा टॉपिक है, मैंने आपको याद होगा मैंने आपको पहले कहा था कि मैं क्रिस्टल्स के बारे में आपको बताऊंगी, ठीक है। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो आप लोग कमेंट करना। तो आप लोगों ने कमेंट किया था कि हाँ दी बताइए क्रिस्टल्स के बारे में, हम जानना चाहते हैं। तो क्रिस्टल्स के बारे में हम जानेंगे, ठीक है। सो आज जो है हम आ, पहला जो है ये मैंने क्रिस्टल लिया है, ठीक है। ये जामुनिया है, ठीक है, एमेथिस्ट कहते हैं इसको इंग्लिश में और हिंदी में इसको जमुनिया कहते हैं, ठीक है। सो इसी के बारे में जो है आज हम जानेंगे इनके बेनिफिट्स क्या हैं, ठीक है, और ये क्या काम करते हैं, इसको पहनने से आप को क्या क्या होगा, है ना, आपके हेल्थ में, आपके जो ग्रह हैं, नक्षत्र हैं, उसमें आपको क्या क्या बेनिफिट्स मिलेंगे, ठीक है। सो ये हम आज की इस रीडिंग में देखने वाले हैं, ठीक। सो ये मैंने परचेस किया है, ठीक है। आ, यहाँ पे जो है मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, अगर आप चाहें तो वहाँ से भी परचेस कर सकते हैं, ठीक है। जो तो जो भी आ, मेरे व्यूअर्स, मेरे सब्सक्राइबर्स ये ब्रेसलेट लेना चाहते हैं, इसके बेनिफिट्स तो मैं बताऊंगी आपको, लेकिन अगर आ, आप ये लेना चाहते हैं तो आप लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से ज़रूर देखें, ठीक है। एक बार चेक कर लीजिए, अगर आपको लेना है तो आप ज़रूर ऑर्डर कीजिए, ठीक है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की अपनी ये क्रिस्टल के बारे में जानना, है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये देखो, ये है जमुनिया एमेथिस्ट, ठीक है। देखो कितना खूबसूरत है देखने में, कितना आकर्षक लग रहा है। और ये जामुनी कलर का होता है। जमुनिया यानी कि एमेथिस्ट हमेशा ही जामुनी कलर का होता है, बैगनी कलर का, गाढ़ा बैगनी कलर का ये आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। इसकी जो है देखो, ये जो है ना स्टोन है, ये रिंग का स्टोन है, देख रहे हो यहाँ पे किस तरह का यहाँ पे रिंग के आकार का जो है ना ये शेप बनाया गया है, ठीक है। तो ये है जमुनिया, ठीक है। अब जमुनिया आपको कहोगे कि ये कौन पहनेगा, आ, किसे पहनना चाहिए, तो यहाँ पे जमीन जमुनिया उसको पहनना चाहिए जिस पे शनि की साढ़े साती, शनि की ढैया है ना, वो हो, ठीक है। यानी कि आपके जो है हम लोग ज्योतिष शास्त्र के अनुसार से हम लोग देखते हैं कि आपकी कौन सी ग्रह दशा चल रही है, तो उसके अनुसार से जो है ना हम आपको स्टोन प्रोवाइड करते हैं। तो उसी के अनुसार देखो यहाँ पे क्या है कि ये ब्रेसलेट है, ठीक है। और ब्रेसलेट भी बहुत सारे लोग धारण करते हैं, क्योंकि जो लोग रिंग धारण नहीं कर सकते वो लोग ब्रेसलेट धारण करते हैं, जो कि दिखने में भी अच्छा होता है और थोड़ा जो है ना स्टाइलिश भी लगता है, है ना। तो यहाँ पे इसी जमुनिया की हम बात कर रहे हैं। देखो कितना खूबसूरत है ये। ये एक आ, मैं कहूँगी कि बहुत ही देखने में सुंदर लगता है, आकर्षक लगता है और ये बैगनी कलर का होता है। जब भी आप इसे खरीदे ना तो ये बैगनी कलर का देख करके ख़रीदना है आपको, ठीक है। ये डीप बैगनी कलर का होता है, ठीक है। देखो ये जो है शनि देवता, यानी कि शनि देवता के लिए ये पहना जाता है। जो लोग नीलम धारण नहीं कर सकते हैं वो लोग इस जमुनिया को धारण ज़रूर करें, ठीक है, क्योंकि इस जमुनिया से जो है ना आपको बहुत अच्छे फ़ायदे मिलेंगे, क्योंकि जमुनिया जो है नीलम का उपरत्न होता है, ठीक है। तो नीलम की तरह ये भी काम करेगा जमुनिया, जो कि आपके ग्रह से जो है ना आपको बचाएगा। क्या होता है कि जो लोग को अंदर से सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं होता है, कोई डिसीज़न लेने में ये लोग घबराते हैं, ठीक है, और डिसीज़न नहीं ले पाते हैं हमेशा जो है ना आपकी मानसिक आपकी जो है मानसिक शांति जो है ना ये हमेशा भंग रहती है। आपको शांति की ज़रूरत होती है, है ना, मानसिक शांति की ज़रूरत होती है हर किसी को। तो जो लोग मानसिक शांति चाहते हैं वो लोग इस जमुनिया को ज़रूर धारण करें, ठीक है। और इस तरह से धारण करने से, जमुनिया को धारण करने से जो है ना आपके अगर घुटनों में दर्द है, रीढ़ की हड्डी में कोई प्रॉब्लम है या कंधे का दर्द है और भी बहुत सारी ऐसी बीमारी है जिससे जो है ना ये जमुनिया ठीक करता है। तो जमुनिया बहुत ही लाभदायक है और इसे जो है ना हम स्टडी के लिए भी जो है यहाँ पे रख सकते हैं। ये निगेटिव निगेटिविटी को जो है ना ख़त्म करता है, ये अपने अंदर ऑब्जर्व कर लेता है, ठीक है। तो इसका जो है ना रॉ भी आता है। जमुनिया जो है ये एक तरीके से एक ऐसा पत्थर है जिसको जो है ना आप हर तरीके से यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आप लोग पिक में देख रहे हो, ये अलग अलग साइज के अलग अलग शेप में जो है ना आपको मिलेंगे। कुछ रॉ मिलते हैं, कुछ लोग यहाँ पे रिंग बनवाने के लिए या ज्वेलरी बनवाने के लिए उसको अच्छे तरीके से डिज़ाइन करवाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ना जमुनिया देख रहे हो आप लोग, यहाँ पे एक कैंडल टाइप का भी बना हुआ है, यहाँ पे रॉ भी रखा हुआ है, ठीक है। तो इसको जो है ना आप लोग ले सकते हो। और अगर आप निगेटिविटी को, आपका माइंड फोकस नहीं कर पा रहे स्टडी में, स्टडी में आपका बच्चा कमज़ोर है, वो सही तरीके से स्टडी नहीं कर पा रहा है, फोकस नहीं कर पा रहे हैं अपनी स्टडी पे, तो उसके लिए भी जो है ना ये जेम स्टोन जो है ना लेकर के और उसके टेबल पे, स्टडी टेबल पे जो है आप रख सकते हो। इससे उसके पास जो निगेटिविटी रहेगी या उस कमरे में जो निगेटिविटी रहेगी या कोई उसका हेडेक है या फिर आपका ही हेडेक है, है ना, तो वो क्या करेगा, वो ऑब्जर्व कर लेगा। ये देखो, ये भी एक जमुनिया ही है, ठीक है, इसका एक अलग सा है, ये कैंडल में है, ठीक है, और ये रेकी में इस्तेमाल होता है। तो रेकी खैर वो अलग की बात है, लेकिन मैं यहाँ पे जेम स्टोन की बात कर रही हूँ। तो यहाँ पे देखो कार्ड, यहाँ पे जो है ना आपको दिख रहे हैं बहुत सारे जो है यहाँ पे जो है जमुनिया दिख रहे हैं। तो यही है जमुनिया। और जमुनिया पहनने से जो है ना आपको अंदर से बहुत ही अच्छा एक पॉजिटिव फील करोगे आप। अगर अगर आपको शनि की साढ़े साती है या ढाइया है तो ज़रूर पहने इसे, ठीक है। ये तो मेरा मतलब मैं कहूँ कि ज़रूर आपको पहनना चाहिए। तो बात करते हैं कि किन राशियों के लिए सबसे अच्छी होती है। तो देखो, यह रत्न जो होता है मेष राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, वृश्चिक राशि से संबंधित होता है, ठीक है। तो ये लोग जो है ना ये पहन सकते हैं, ठीक है। और एक्वेरियस और मकर यानी कि कैप्रिकॉन, ठीक है, एक्वेरियस यानी कि कुंभ राशि और मकर यानी कि कैप्रिकॉन, ठीक है। ये लोग जिनके भी राशि है वो लोग इसे धारण करके जो है ना अपनी ज़िंदगी में कुछ चेंजेस ला सकते हैं। यहाँ पे इसकी जो है मालाएं मिलती हैं, बहुत सारे अलग अलग ज्वेलरी मिलती है। सो आप कुछ भी इसका धारण कर सकते हैं। देख रहे हो ये पिक में जो है ना यहाँ पे मैंने रखा है, यहाँ ये एक अभी जो है ना इसको कोई शेप नहीं दिया गया है, ठीक, ये रॉ है। तो इस तरह से जो है ना आपको जमुनिया मिलता है और काफ़ी इसका इफ़ेक्ट पड़ता है, मन की शांति मिलती है।
कि कैसा भी जो है ना ये लोग दे देते हैं दुकानदार, तो इनसे सावधान रहें।
ठीक है। तो आप इसको यूज़ कर सकते हो, आप इसको घर में रख सकते हो, आप इसको सजावट के लिए भी रख सकते हो।
तो याद रखिए कि इसको जो है ना चांदी में डाल करके आपको पहनना है।
और इसको जो है ना आप अपने, जैसे कि मैंने कहीं भी कहा, चांदी में ही बांधना चाहिए इसको, ठीक है।
चांदी रत्न इसके लिए सबसे अच्छा होता है कि आप आपको कहीं प्रॉब्लम हो रही है जॉब में, करियर में आपको सक्सेस नहीं मिल रही है, आपका माइंड शांत नहीं रह रहा है, आपको और आप लोग बहुत इंटरेस्टेड थे तो मैंने सोचा कि चलो <laughs> तो हाँ बता देते हैं।
तो मुझे यहाँ पे आ, मैं मुझे जो है यही बताना था, आप ज़रूर इसको यूज़ करो, बहुत ही मन को शांति मिलेगी, ठीक है। तो ये जो है ना आप पेंडेंट बनवा के, लड़कियां जो हैं पेंडेंट बनवा के इसको धारण कर सकती हैं गले में, है ना।
तो इसको अपने वजन के अनुसार जो है दसवें हिस्से के बराबर, ठीक है, आपका जितना भी वजन है उसके दसवें हिस्से के बराबर इसका वजन रहना चाहिए।
तो इस तरीके से जो है ना आ, है इसका कमाल, ठीक है। और जब भी आप इसको जो है ना आप रिंग, पेंडेंट या फिर जो है जो भी आप बनवाना चाहते हो ज्वेलरी वो बनवा के आप आराम से इसको पहन सकते हो, ठीक है।
और इसको खरीदें, जब भी आप इसको जमुनिया को खरीदें, एक बात का आप ध्यान रखिए कि ये गहरे कलर का होगा, ठीक है। और ये इसको जो है ना, इसमें कोई कटा फटा नहीं रहना चाहिए, कोई कटिंग नहीं होनी चाहिए, ठीक है।
रिंग बेस्ट रहता है और पेंडेंट बेस्ट रहता है। आप लोग चाहो तो ब्रेसलेट भी बनवा सकते हो या ले सकते हो।
वही जो है ना आप लोग लीजिए, वरना कुछ लोग होते हैं कि।
लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, अगर आप चाहें तो वहाँ से खरीद सकते हैं। सो, ये रही आज की जेम स्टोन के बारे में। <laughs> सो I hope आप सबको अच्छा लगा होगा, काफ़ी जानकारी मिली होगी। आगे की सीरीज हम स्टार्ट करेंगे धीरे धीरे करके, जो है ना मैं और भी जेम स्टोन के बारे में आपको बताती रहूँगी। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। Bye bye.